नमस्कार दोस्तों, आप में से बहुत से साथी मुझसे लगातार डिमांड करते रहते हैं कि मैं केरल की राजनीति के बारे में कोई वीडियो बनाऊं। केरल में वास्तव में बहुत कुछ घटित हुआ है पिछले दिनों, और पिछले दिनों जब हम तेलंगाना, पश्चिम बंगाल की राजनीति पर व्यस्त रहे तो उस दौरान केरल की राजनीति में भी काफ़ी कुछ हुआ और अभी भी हो रहा है। आपको पता ही होगा कि केरल में कम्युनिस्ट पार्टी यानी कि सी पी I am की सरकार है, जिसको कहा जाता है L D F, left democratic front. इनकी सरकार है कम्युनिस्ट दलों की, और इस समय कम्युनिस्ट दल अगर पूरे देश में कहीं अस्तित्व में बचे हैं तो वो केवल केरल में बचे हैं। और ये मानना होगा कि केरल में भी ये लोग अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। यहाँ कांग्रेस इनकी मुख्य विरोधी पार्टी है और कांग्रेस के नेतृत्व वाला UDF है, जो यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट, वो इसे टक्कर देता रहता है। बीजेपी यहाँ अपनी प्रेजेंस जमाने की कोशिश कर रही है NDA के माध्यम से। कुछ एक नगर निकाय चुनाव में बीजेपी ने भी हाल ही में वहाँ सफलता हासिल की है। अलबत्ता कुल मिलाकर स्थिति ये है कि केरल की जो सरकार है और उसके जो विजयन, उसके चीफ मिनिस्टर हैं पी विजयन, उनके बीच में और वहाँ के जो गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान, उनके बीच में एक लव एंगल अलग ही चलता रहता है। ये कुछ कहानी इस तरह की है जिस तरह की चलती रहती है वेस्ट बंगाल में जगदीप धनखड़ गवर्नर और चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी के बीच में। यहाँ पर दोस्तों जो स्थिति बनती है वो ये है कि अभी अभी जो ताज़ा घटनाक्रम हुआ है केरल में, केरल पर दबाव था कि भाई आप कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार अब यहीं पर है और आपने कृषि कानूनों को लेकर कुछ नहीं किया, तो विजयन जो कि चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने भी ये फैसला किया कि हम अरविंद केजरीवाल और आ, कैप्टन अमरिंदर की तरह एक विशेष सत्र बुलाते हैं और विशेष सत्र को बुलाकर हम उसमें एक इन कृषि कानूनों के खिलाफ एक हम मत पारित करते हैं और इसके बाद ये तीनों कानून कंडम घोषित कर दिए जाएंगे। इसके लिए उन्होंने एक परमिशन मांगी कृषि कानूनों के लिए कि आप हमें परमिशन दें राज्यपाल से विशेष सत्र बुलाने के लिए। विशेष सत्र बुलाने के लिए बिल्कुल एकदम आखिरी समय में उन्होंने परमिशन मांगी और गवर्नर ने उस पर यह कहा कि आपने ऑलरेडी नौ जनवरी से विधानसभा का सत्र बुलाने की प्लानिंग बना ली है, तो फिर आपको ऐसी कौन सी अर्जेंसी आ गई कि आप एक और सत्र बुलाना चाहते हैं। आरिफ मोहम्मद खान का तर्क ये था कि आठ जनवरी से तो आप बुला ही रहे हैं विधानसभा का सत्र, तो अब क्या क्या ऐसी अर्जेंसी है, मुझे ज़रूरत नहीं लगता कि अभी कोई विधानसभा सत्र इतनी जल्दीबाजी में बुलाना चाहिए।
और भारतीय संविधान का आर्टिकल एक सौ चौहत्तर ये कहता है कि गवर्नर के पास अधिकार है कि वो विधानसभा सत्र की जरूरत समझते हैं तो बुला सकते हैं और नहीं समझते हैं तो ना बुलाएं। और इस तरीके से ये एक खाई खिंच गई है वहाँ विजयन और आरिफ मोहम्मद खान के बारे में। आरिफ मोहम्मद खान के बारे में मैं किसी और वीडियो में आपको बताऊंगा, पहले साल भर पहले भी मैंने इनके बारे में वीडियो बनाया था और ये अपने आप में ही बिल्कुल अलग टाइप के बंदे हैं और अपनी बोल्ड विचारधारा के लिए जाने जाते हैं और काफ़ी सुर्खियों में पहले ये रह चुके हैं। बहरहाल इस मामले को लेकर जब विधानसभा सत्र बुलाने की परमिशन नहीं दी गई विजयन को, तो इस मामले को लेकर विपक्ष ने भी आलोचना की। विपक्ष के नेता हैं रमेश चिनिथाला, उन्होंने कहा कि भाई ये अलोकतांत्रिक है। हालांकि वो जो UDF है, कांग्रेस लेड विपक्ष है वहां पर, वो विरोध करता रहता है विजयन का, लेकिन इस मामले पर, कृषि कानून के मामले पर वो विजयन के साथ थे और उनका कहना था कि भाई आप सत्र बुलाओ। इसके अलावा उन्होंने ये भी सलाह दी कि संसदीय कार्य मंत्री को ऐसा करना चाहिए कि विधानसभा का जो पेरीफेरी है, वहाँ के जो बरामदे वगैरह हैं, वहीं पर एम एल एज की एक मीटिंग बुलाएं और वहीं पर इन कृषि कानूनों के खिलाफ एक रेजोल्यूशन पास कर दिया जाए। वाह क्या बात है, देखिए कितनी शानदार सलाह दी है उन्होंने। और मैं आपको बताऊं कि इस मामले को लेकर जब आरिफ मोहम्मद खान ने विशेष सत्र बुलाने से, परमिशन देने से इनकार कर दिया, तो युवक कांग्रेस के नेता भड़क उठे और उन्होंने आरिफ मोहम्मद खान के जो राजभवन है, आवास है, उसके पास प्रदर्शन किया, नारेबाजी की, उन पर वाटर कैनन चलाई गई और इसके बाद उन्हें वहां से भगा दिया गया। आपको मैं बताऊं कि यहां पर अभी हाल ही में नगर निकाय चुनाव हुए थे केरल में और पंचायतों के चुनाव हुए थे। इसमें कहने की बात नहीं है कि बीजेपी की यहाँ कोई पोजीशन नहीं है और ले देकर बीजेपी के हाथ एक नगर पालिका लगी है जिसे कहते हैं पलक्कड़। पलक्कड़ नगर निकाय चुनाव बीजेपी ने जीता है। बावन सीटों में से अट्ठाईस सीटें उसने पार्षद की यहाँ से जीती हैं। दो हज़ार पंद्रह में भी वो यहाँ से बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी बनी थी जब चौबीस सीटें उसने जीती थी। और वहाँ पर एक विवाद ये हो गया है कि वहाँ जो नगर निगम की बिल्डिंग है उस पर भाजपा कार्यकर्ताओं ने भगवान श्री राम के झंडे लगा दिए हैं, पोस्टर लगा दिए हैं, जय श्री राम के नारे लगाए गए हैं। इसे लेकर कम्युनिस्ट लोगों को लग रहा है कि यहाँ पर धार्मिक उन्माद फैलाया जा रहा है। हालांकि वहाँ के जो जिलाध्यक्ष हैं बीजेपी के कृष्ण दास, उनका मैं स्टेटमेंट पढ़ रहा था, उन्होंने कहा कि क्या हिंदुस्तान में राम के नारे लगाना कोई कानूनन अपराध है? क्या ऐसा करके हमने कोई गलती की? बात उनकी सही है। बहरहाल यहाँ पर जो अभी हाल ही में चुनाव हुए हैं उसमें जो पंचायतों के चुनाव हुए लगभग एक सप्ताह पहले, सत्रह सितंबर सत्रह दिसंबर में उनके नतीजे आए। वहाँ पे उन चुनावों में नौ सौ इकतालीस ग्राम पंचायतों में जो चुनाव हुए उसमें से नौ सौ इकतालीस ग्राम पंचायतों की सीटों के जो चुनाव हुए उसमें से LDF को पाँच सौ चौदह मिली, सबसे ज़्यादा सत्ताधारी पार्टी को, और उन्होंने चौदह जिला पंचायतों में से दस में अपनी सत्ता हासिल की और एक सौ बावन ब्लॉक पंचायतों में से एक सौ आठ में सफलता हासिल की, यानी कि शानदार सफलता हासिल की और कांग्रेस को वहां मुंह की खानी पड़ी। और नंबर दो पर कांग्रेस के नेतृत्व वाली UDF ही रही। तीन सौ पचहत्तर ग्राम पंचायतें उन्होंने जीती, चवालीस ब्लॉक पंचायतों में उन्होंने सफलता हासिल की और चार जिला पंचायतों में भी सफलता हासिल की। बीजेपी के हिस्से में केवल तेईस ग्राम पंचायतें आई। इसके अलावा नगर पालिकाओं में छियासी नगर पालिकाओं में से पैंतालीस UDF ने जीती, यानी कि कांग्रेस लेड जो गठबंधन है उसने बढ़त बनाई और LDF को पैंतीस सीटें मिली, NDA को केवल दो नगर पालिकाओं में सफलता हासिल हुई। इस बारे में जो बीजेपी के सांसद हैं वहां से के जे अल्फोंस, उन्होंने कहा है कि हम ग्राम, जिला पंचायत, ब्लॉक पंचायत, नगर पालिका, इन सब की अगर हम सीटें मिला लें तो सोलह सौ तेईस सीटें हमने जीती हैं और तेईस ग्राम पंचायतों में हमने अपना गठबंधन का एक क्या कहना चाहिए कि सत्ता वहां पर हासिल की है। बहरहाल यहाँ पर जो कहानी है यहाँ पर दिलचस्प है दोस्तों। देखिए, पश्चिम बंगाल में सारे कम्युनिस्ट कांग्रेस के साथ मिलकर ममता बनर्जी के भी खिलाफ और बीजेपी के भी खिलाफ गठबंधन बना रहे हैं, लेकिन यहाँ कम्युनिस्टों के खिलाफ कांग्रेस के लेड गठबंधन बना हुआ है। यहाँ पर अजीबोगरीब कहानी है और बीजेपी यहाँ लंबे समय से अपना पैर जमाने की कोशिश कर रही है, लेकिन अभी लगता नहीं कि अभी अगले चार पाँच साल में यहाँ बीजेपी को कुछ मिल पाएगा। लेकिन अलबत्ता छोटे छोटे पॉकेट्स में, नगर पंचायतों में, जिला पंचायतों में, ग्राम पंचायतों में जाकर बीजेपी यहाँ सफलता हासिल करने की कोशिश जरूर कर रही है। बहरहाल यहाँ पर फिलहाल सबसे इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट यही है कि आरिफ मोहम्मद खान जो यहाँ के गवर्नर हैं, उन्होंने केरल के मुख्यमंत्री विजयन के कहने पर सत्र की परमिशन देने से इनकार कर दिया है। अब देखते हैं कि आठ जनवरी को ही सत्र होता है या उससे पहले सत्र बुला लिया जाता है। यहाँ बड़ा दिलचस्प होगा। हम इस पर केरल पर केरल की राजनीति पर हम नज़र बनाए रखेंगे। आप देखते रहिए harsh ki baat LIVE. नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।